What's up guys, this is watching MKV technical. Friends, मैं आपका दोस्त अमन एक नई वीडियो के साथ फिर से आ चुका हूं। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं whatsapp के टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि मैं whatsapp से रिलेटेड आप लोगों को टिप्स देता रहता हूं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के आइकन पर आपको ऑल कर देना है ताकि हमारी सभी रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। तो चलिए ज़्यादा देर करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो जैसा कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप आ चुके हैं हमारे इस समय स्क्रीन पर और आज हम आपको बताने वाले हैं fm WhatsApp के मोस्ट इंपॉर्टेंट settings के बारे में। तो फ्रेंड्स को वीडियो को स्किप नहीं करना है, आपको वीडियो को पूरा देखना है। हो सकता है कि वीडियो थोड़ी सी लंबी भी हो जाए तो आपको वीडियो को पूरा देखना है, क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट features के बारे में बताऊँगा। तो चलिए फ्रेंड्स ज़्यादा नहीं देर करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं अपने fm WhatsApp को ओपन कर लेता हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो fm WhatsApp है ये ओपन हो चुका है। अब चलिए हम बात करते हैं फर्स्ट नंबर features के बारे में। जैसा कि फ्रेंड्स मान लीजिए कि आपके यहाँ पर चैट में बहुत सारे कॉन्टैक्ट्स पड़े होंगे। आप मान लीजिए कि किसी चैट पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप उसके यहाँ पर डीपी पर क्लिक करते हैं। जैसे आप यहाँ पर डीपी पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स तो आप यहाँ पर देखते हैं नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है disappearing message. Friends disappearing message होता क्या है, सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए फ्रेंड्स आप किसी को मैसेज करते हैं और वो मैसेज जाता है और उसके पास वो सेव हो जाता है। तो फ्रेंड्स आप चाहते हैं कि ये मैसेज जो आप उसको सेंड करते हैं वो खुद ब खुद डिलीट हो जाए तो आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा होगा ऑन का और सेकंड नंबर आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ऑफ का। आपको यहाँ पर ऑन कर देना है जिसका आप मैसेज डिलीट करना चाहते हैं, यानी आपने जिसको मैसेज किया है वो मैसेज डिलीट करना चाहते हैं तो उसी के कॉन्टैक्ट पर जाकर आपको यहाँ पर इसको ऑन कर देना होगा। इतना करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर बैक हो लेना है और बैक होने के बाद फ्रेंड्स अब आपको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं अब आपको यहाँ पर मैसेज टाइप करना है। जो भी मैसेज आप अपने फ्रेंड्स को करना चाहते हैं कुछ इस प्रकार से टाइप करेंगे और उसको सेंड कर देंगे। अब मान लीजिए फ्रेंड्स कि आपने ये मैसेज उसको सेंड कर दिया है और उसके बाद में जैसे ये सेवन डेज हो जाएगा आपका मैसेज खुद ब खुद उसके कॉन्टैक्ट चैट से ये डिलीट हो जाएगा। अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि इसको ये मैसेज उसके पास से डिलीट ना हो तो एक बार फिर से आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है अपने उसके प्रोफाइल पे और क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर चले जाना है फिर से डिस्पेयरिंग मैसेज पे और यहाँ पर आप उसको कर देना है। जैसे आप यहाँ पर ऑफ कर देंगे तो ये फिर से आपका ये नॉर्मल हो जाएगा और उस पर जो मैसेज उसको सेंड करेंगे वो मैसेज उसका डिलीट नहीं होगा।
चलिए फ्रेंड्स, हम बढ़ते हैं अगले नंबर सेटिंग के बारे में। तो अगले नंबर settings के बारे में हम बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि उसका यहाँ पर प्रोफाइल शो कर रहा होगा। उसके प्रोफाइल पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको हम दिखा दें फ्रेंड्स कि आप यहाँ पर देख सकते हैं नो कॉल्स का ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है। अब मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर समझा देता हूँ कि यह होता क्या है नो कॉल्स। फ्रेंड्स, जैसे मान लीजिए कि अगर आप चाहते हैं कि पर्सनल किसी को चाहते हैं कि वो बंदा आपको वीडियो कॉल ना कर पाए या फिर वॉइस कॉल ना कर पाए, तो आपको उसके कॉन्टैक्ट चैट पर यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नो कॉल पे कर देना है। अब ये बंदा फ्रेंड्स आपको कभी भी वीडियो कॉल नहीं कर पाएगा और अदर लोग आपको कॉल कर पाएंगे वीडियो कॉल, लेकिन ये बंदा नहीं कर पाएगा। चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अगले features के बारे में। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं किसी के कॉन्टैक्ट चैट को ओपन कर लेता हूँ। मान लीजिए कि यह मेरा फ्रेंड है और मैं इसके कॉन्टैक्ट चैट को ओपन कर लिया हूँ। अब हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट features के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं राइट साइड में आपको यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट लाइन दिख रही होगी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा वॉइस चेंजर का। अब आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अगर आप चाहते हैं फ्रेंड्स कि आप अपने फ्रेंड्स से थोड़ा सा मस्ती करना चाहते हैं, मजाक करना चाहते हैं, तो वॉइस चेंजर यूज कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं डिसेबल, फिर रोबोट, बेबी, इस प्रकार के आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। तो इनमें से जो ऑप्शन आप यहाँ पर यूज करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। तो चलिए मैं थोड़ा सा आपको यूज करके भी दिखा देता हूँ। मान लीजिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर रोबोट, रोबोट पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद मैं बैक हो जाता हूँ। अब मैं यहाँ से कोई एक वॉइस रिकॉर्डिंग करता हूँ। मान लीजिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर ये वॉइस रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और इस वॉइस रिकॉर्डिंग को मैं अपने फ्रेंड के पास में सेंड कर दे रहा हूँ। तो चलिए ये मैं सेंड कर देता हूँ। तो फिर से एक बार मैं फिर से ट्राई करता हूँ, क्योंकि वो रिकॉर्डिंग डिलीट हो चुकी है। तो मैं यहाँ पर फिर से ये रिकॉर्डिंग मैं आपको रिकॉर्ड करने के बाद मैं यहाँ पर इसको मैं सेंड करता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं ये फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो रिकॉर्डिंग है हो रही है और मैं इसको सेंड भी कर दिया हूँ। अब चलिए मैं इसको यहाँ पर एक बार फिर से मैं इसको डाउनलोड करता हूँ और मैं आपको सुना देता हूँ।
से ये रिकॉर्डिंग मैं आपको रिकॉर्ड करने के बाद मैं यहाँ पर इसको मैं सेंड करता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ।
तो फ्रेंड्स ने सुन लिया होगा कि किस प्रकार से यहाँ पर ये वॉइस आपको सुनाई दे रही है एक रोबोट की तरह। तो इस प्रकार से आप अपने फ्रेंड से मस्ती कर सकते हैं उसको वॉइस रिकॉर्डिंग सेंड करके।
चलिए यहीं पर हम बात कर लेते हैं अगले features के बारे में या फिर कहें अगले settings के बारे में। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि जब भी आप किसी को वॉइस रिकॉर्ड करते हैं, यानी कभी कभी भी किसी को वॉइस रिकॉर्डिंग जब भी आपको सेंड करना होता है, तो यहाँ पर जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जहाँ से आप चैटिंग करते हैं यहाँ से सामने आपको यहाँ पर इमोजी का ऑप्शन दिख रहा होगा और जस्ट इसके बगल में आपको यहाँ पर फ्रेंड दिख रहा होगा एक वॉइस रिकॉर्डिंग का ऑप्शन। आप फ्रेंड जब भी किसी को वॉइस रिकॉर्डिंग करते हैं तो यहाँ पर इसको काफ़ी देर तक आप प्रेस करके रखते हैं, उसके बाद में फ्रेंड्स आप इसको यहाँ पर सेंड करते हैं तो ये मैसेज सेंड हो जाता है कुछ इस प्रकार से। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको एक तरीका बताने वाला हूँ कि आप कितना भी बड़ा मैसेज आपका क्यों ना हो, कोई रिकॉर्डिंग क्यों ना हो, आपको ज़्यादा देर प्रेस करके नहीं रखना है, ये खुद ब खुद रिकॉर्डिंग होता रहेगा। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ पर माइक वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और ऊपर इसको यहाँ पर लेकर के जाना है। अब ये देख सकते हैं ये लॉक हो चुका है, कुछ इस प्रकार से लॉक हो चुका है और ये वॉइस जो रिकॉर्डिंग हो रही है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सेकंड चल भी रहा है और ये रिकॉर्डिंग हो भी रही है। अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पर ये जो रिकॉर्डिंग हो रही है, अब हमें मान लीजिए कि इसको सेंड नहीं करना है तो हमें क्या करना है, आपको यहाँ पर कैंसिल का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं वो रिकॉर्डिंग डिलीट हो चुकी है। तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं। लेकिन फिर अगर हम बात करें यहीं पर अगर आप सेंड करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, ये चीज़ भी हम आपको बताने वाले हैं। तो आप वीडियो के साथ में बने रहिएगा और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और हाँ, एक रिक्वेस्ट और है कि चैनल को भी सब्सक्राइब आप कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो लगातार मैं बनाता रहता हूँ। तो चलिए आगे देखते हैं आगे features कौन से आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स अब हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे अगर आप ये मैसेज सेंड करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। आपको यहाँ पर वॉइस रिकॉर्डिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है और ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर इसको प्रेस कर देना है। जैसे आप यहाँ पर कर देंगे फ्रेंड्स तो आप यहाँ पर देखते हैं कि ये मैसेज रिकॉर्डिंग हो रहा है। अब रिकॉर्डिंग होने के बाद समझ लीजिए कि फ्रेंड्स आपका कितना भी बड़ा मैसेज क्यों ना हो रिकॉर्ड हो चुका है मान लीजिए। अब आपको करना क्या है, सेंड करना है, आपको इसको कैंसिल नहीं करना है। तो आपको यहाँ पर डायरेक्ट सेंड वाले ऑप्शन पर यहाँ पर एरो पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स तो आप यहाँ पर देखते हैं कि आपका जो मैसेज होगा कुछ इस प्रकार से सेंड हो जाएगा। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम आपको बताते हैं अगले features के बारे में। तो हम यहाँ से बैक हो लेते हैं और बैक होने के बाद फ्रेंड्स हम अगले features के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट लाइन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स तो आप यहाँ पर देखते हैं आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। अब चलिए फ्रेंड्स मैं आपको अगला features बताता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर फर्स्ट नंबर मिल जाता है एफ एम मोड्स, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स तो आप यहाँ पर देखते हैं आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। तो अब मैं आपको बताना वाला, बताने वाला हूँ जो features वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आपको यहाँ पर वीडियो को स्किप एकदम नहीं करना है। तो आपको यहाँ पर आप क्लिक करना है फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर यूनिवर्सल पर।
जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स तो आप यहाँ पर देखते हैं बहुत सारे आपको यहाँ पर ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। वहीं पर हम बात करें कलर्स, तो यहाँ पर आप देखते हैं यहाँ पर आप अगर आप यहाँ पर कलर्स चेंज करना चाहते हैं स्टेटस का या फिर जो भी बैकग्राउंड का, तो यहाँ से कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स मुझे कलर नहीं चेंज करना है, मुझे यहाँ से स्टाइल्स पर क्लिक करना है। स्टाइल्स पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर फ्रंट स्टाइल मिल जाता है। अब यहाँ पर आप फ्रेंड्स अगर चाहते हैं कि जो भी चैटिंग करते हैं कुछ इस प्रकार से उसका राइटिंग हो तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ये आपका फ्रंट स्टाइल हो जाएगा। तो यहाँ से आप इजीली चेंज कर सकते हैं, आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा और ओके कर दीजिएगा। इतना करने के बाद आपका वो हो जाएगा। चलिए हम बैक हो लेते हैं और बैक होने के बाद फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं कुछ अच्छे features के बारे में। आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है होम स्क्रीन, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ से क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट settings देखने के लिए मिल जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर मिल जाता है disable context online toast. Friends इसका मतलब क्या होता है मैं आपको समझा देता हूँ। आपने फ्रेंड्स देखा होगा कि जब भी कोई फ्रेंड्स आपका ऑनलाइन होता है तो आपको यहाँ पर एक नोटिफिकेशन शो हो जाता है कि आपका फ्रेंड ऑनलाइन हो चुका है। आपको यहाँ पर लिख जाता है कि ऑनलाइन, कुछ इस प्रकार से। अगर आप चाहते हैं फ्रेंड्स कि ये चीज़ शो ना हो तो आप यहाँ से ऑफ़ कर सकते हैं। जैसे आप इसको ऑफ कर देंगे फ्रेंड्स तो ये चीज़ आपको शो नहीं करेगा। लेकिन फ्रेंड्स मैं चाहता हूँ कि जब भी कोई हमारा दोस्त या फ्रेंड ऑनलाइन हो तो खुद ब खुद शो हो जाए, इसलिए हमें यहाँ से ऑन कर देना है। चलिए फ्रेंड्स हम काफ़ी इंपॉर्टेंट settings के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को आपको स्किप एकदम नहीं करना है, वीडियो को आपको पूरा देखना है। चलिए अब हम बात करने वाले हैं यहाँ पर स्टेटस के बारे में। फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि वैसे ही नॉर्मल whatsapp में या फिर fm WhatsApp में ही बहुत सारे लोग सिर्फ 30 सेकंड्स का ही whatsapp अप-, स्टेटस अपलोड कर सकते हैं। तो आज हम आपको इसमें बताएंगे कि कैसे आप फ्रेंड्स 5 मिनट का स्टेटस अपलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या होगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मिल जाता है 5 मिनट स्टेटस। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि अपने whatsapp पर 5 मिनट का स्टेटस अपलोड कर सकें तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको इसको यहाँ पर इनेबल कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पर इनेबल कर देंगे फ्रेंड्स तो ये होगा कि आप अपने स्टेटस पर 5 मिनट का स्टेटस अपलोड कर सकेंगे और आपके फ्रेंड भी इसको सीन कर सकेंगे। चलिए अब हम बात करते हैं अगले features के बारे में जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, आपको वीडियो को एकदम पूरा ही देखना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है व्यू अपडेट्स। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पर चाहते हैं इसको म्यूट करना चाहते हैं, हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं ईजिली। और अब मैं चलिए अगले features के बारे में हम बात कर लेते हैं। यहाँ से बैक होते हैं और बैक होने के बाद फ्रेंड्स मैं आपको एक इंपॉर्टेंट settings बताने वाला हूँ, इंपॉर्टेंट features बताने वाला हूँ। तो आप वीडियो के साथ में बने रहिएगा, वीडियो को स्किप नहीं करना है। आपको यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना है।
जैसे यहाँ पर आप क्लिक करते हैं फ्रेंड्स तो आप यहाँ पर देखते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है हाइड व्यू स्टेटस। जी हाँ फ्रेंड्स, हाइड व्यू स्टेटस। इसका मतलब क्या होता है मैं आपको समझा देता हूँ। मान लीजिए फ्रेंड्स कि आपका कोई फ्रेंड है और वो कोई स्टेटस लगाता है और आप उसके स्टेटस को सीन कर लेते हैं, तो फ्रेंड्स उसको मालूम हो जाता है कि आपने उसके स्टेटस को सीन कर लिया है। अगर आप चाहते हैं फ्रेंड्स कि आपके फ्रेंड्स को ये मालूम ना चले कि आपने उसके स्टेटस को सीन कर लिया है, तो आपको यहाँ पर इसको इनेबल कर देना है, यानी इसको इनेबल कर देना है इस प्रकार से। अब आप उसके स्टेटस को सीन करेंगे तो उसको मालूम नहीं चलेगा कि आपने उसके स्टेटस को सीन कर लिया है। वहीं पर हम बात करते हैं फ्रेंड्स एंटी डिलीट स्टेटस। इसका मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूँ। पहले एक बार मैं आपको समझा देता हूँ, फिर आप इस चीज़ को यूज कीजिएगा। तो एंटी डिलीट स्टेटस का मतलब ये होता है फ्रेंड्स कि मान लीजिए कि आपका कोई फ्रेंड है, वो स्टेटस को अपलोड करता है और अपलोड करने के बाद वो स्टेटस को डिलीट कर देता है। तो फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर अपना इनेबल करके रखेंगे तो जब भी आपका फ्रेंड्स कोई स्टेटस लगाएगा और वो डिलीट भी कर देगा तब भी वो स्टेटस आपको यहाँ पर शो करेगा, जब तक आप उसके स्टेटस को सीन नहीं कर लेते हैं। तो आपको इसको यहाँ पर इनेबल करके रखना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट settings थी फ्रेंड्स, मैं आपको जो बता रहा हूँ ये सारे settings काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको इसको यूज भी करना है। वहीं पर हम बात करने वाले हैं यहाँ पर एंटी डिलीट मैसेज के बारे में। एंटी डिलीट मैसेज ये होता है फ्रेंड्स कि मान लीजिए आपका कोई फ्रेंड है, वो आपको मैसेज करता है और उसके बाद में एवरीवन करके वो वहाँ पर डिलीट कर देता है। तो फ्रेंड्स ये होता था कि आपका मैसेज जो होता था डिलीट हो जाता था और आप सीन नहीं कर पाते थे और आपको ये पता नहीं चलता था कि उसने क्या आपको सेंड किया था। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, इसको इनेबल करके रखना है कि जब भी आपका कोई फ्रेंड हो आपको मैसेज करे तो वो मैसेज डिलीट ना हो। अगर वो डिलीट भी कर देगा तब भी आपको मैसेज शो करेगा, आप उसको सीन कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स आज की जो features थे काफ़ी अच्छे अच्छे features मैं आपको बता रहा हूँ और आगे भी बताता रहूँगा। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको वीडियो को पूरा वॉच करना होगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना होगा, तभी हमारी जो वीडियो आपको लगातार मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स हम अगले features के बारे में बात करते हैं। अगला features हम आपको बताने वाले हैं फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट features है। जैसा कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर मान लीजिए मैं बैक हो लेता हूँ और बैक होने के बाद फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि जब भी आप किसी चीज़ को हाइड करते हैं, यानी किसी के पर्सनल कॉन्टेक्ट को हाइड करते हैं, तो यहाँ पर जैसे यहाँ पर whatsapp पर आप क्लिक करते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ से आपसे क्या मांगा जाता है, परमिशन मांगा जाता है, ये ओपन हो जाता है। तो फिर इससे ये मालूम हो जाता है कि आपके फ्रेंड को मालूम हो जाता है कि आपने कुछ हाइड करके रखा हुआ है ऑलरेडी। तो आप यहाँ पर चाहते हैं कि जैसे ही यहाँ पर कोई आपका फ्रेंड क्लिक करता है तो ये ओपन ना हो, यानी ये, ये जो आपका यहाँ पर पासवर्ड मांगा जा रहा है ये पासवर्ड ना मांगे, तो आपको इसके लिए करना क्या होगा, आपको यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट लाइन पर क्लिक करना होगा और जैसे यहाँ पर आप क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर फर्स्ट नंबर ऑप्शन पे चले जाना है एफ एम मोड्स पे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर चले जाना है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ पर नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आप देखते हैं कि यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ, कोई भी चीज़ आपको हाइड करने से पहले आपको यहाँ पर सिक्योरिटी का ऑप्शन डाल देना है, यानी रिकवरी का ये डाल देना है, ठीक है ना फ्रेंड्स। उसके बाद में ही आपको ये करना है। तो आपको यहाँ पर बैक हो लेना है और बैक होने के बाद आपको मैं बताने वाला हूँ उस ट्रिक को आपको ज़रूर करना है।
तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर क्लिक करना है होम स्क्रीन पर। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है हीडर का, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नीचे चले जाना है और नीचे जाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा डिसेबल क्लिकिंग ऑन whatsapp, आपको इसको इनेबल कर देना है। अब चलिए मैं यहाँ पर बैक हो लेता हूँ और बैक होने के बाद चलिए फ्रेंड्स अब मैं फिर से यहाँ पर ऊपर whatsapp पर क्लिक करता हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स मैं यहाँ पर ऊपर whatsapp पर मैं क्लिक कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ से मुझे कोई पासवर्ड नहीं मांगा जा रहा है, यानी किसी प्रकार का कोई पासवर्ड नहीं मांगा जा रहा है। अब यहाँ पर आपका कोई फ्रेंड होगा तो आप क्लिक करेगा तो उसको मालूम नहीं चलेगा कि आपने यहाँ पर कुछ हाइड करके रखा हुआ है। तो इस प्रकार से आप इसको सेव कर सकते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें फ्रेंड्स, आप फिर से चाहते हैं कि इसको इनेबल कर सकें तो इसके लिए आपको करना क्या होगा फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर ऊपर राइट साइड में थ्री डॉट लाइन पर क्लिक करना है और एफ एम मोड्स पे चले जाना है और एफ एम मोड्स पे जाने के बाद आपको होम स्क्रीन पर जाना है। होम स्क्रीन पर जाने के बाद हीडर पे जाना है और हीडर पे जाने के बाद फिर से आपको यहाँ पर डिसेबल क्लिकिंग ऑन whatsapp को इसको ऑफ कर देना है। इसके बाद में आप बैक को आपको बैक हो जाना है और बैक जैसे आप यहाँ पर हो जाएंगे और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपसे यहाँ पर फिर से पासवर्ड मांगा जाए, आप यहाँ पर पासवर्ड डाल करके ओपन कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर बैक हो लेता हूँ और बैक होने के बाद एक लास्ट ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ, आपको इसको अच्छे से देखना है। फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि ऑनलाइन होते हैं और ऑफलाइन होते हैं, तो आपको मालूम नहीं चलता कि वो कब ऑनलाइन होते हैं या फिर कब ऑफलाइन होते हैं। आप इसको सोचते रहते हैं यार कैसे ये ऑनलाइन हो रहा है, कैसे ऑफलाइन हो जा रहा है, मुझे कुछ मालूम ही नहीं चल रहा है। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पर ऊपर राइट साइड में थ्री डॉट लाइन पर क्लिक करना है और जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एफ एम मोड्स, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। वहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर चले जाना है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट नंबर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है फ्रीज लास्ट सीन। जी हाँ फ्रेंड्स, फ्रीज लास्ट सीन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और इसको इनेबल कर देना है। जैसे आप यहाँ पर इसको इनेबल कर देंगे फ्रेंड्स तो आप जब भी ऑनलाइन होंगे तो किसी को मालूम नहीं चलेगा कि आप इस समय ऑनलाइन हैं या फिर आप ऑफलाइन हैं। तो इस प्रकार से आप ये सारे ट्रिक्स आजमा सकते हैं, यूज कर सकते हैं। आपको फ्रेंड्स हमारी वीडियो कैसे लगी आप हमें कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you and धन्यवाद। जय हिंद।